हेलो फ्रेंड्स मैं प्रतिभा परदेशी वेलकम बैक टू माय चैनल आज हम लाल माट के डंठल की सबजी बनाएंगे इनके पत्तों की अलग और डंठल की अलग सबजी बनती है इनके टंठल को इस तरह से काट कर आदा चम्मच नमक और एक कप पानी डाल कर प्रेशर कुकर में दो सीटियां लगा लेंगे उबलने के बाद इसमें का पानी हम निकाल देंगे मसालों में हम लेते हैं हरा धनिया, मिर्च, अद्रक लसुन और जीरा इन्हें मिक्सी जार में पारिक पीस लेते हैं बगार के लिए मैंने पैन में लिया है तेल उसमें डालूंगी जीरा, करी लिवस और पीसा हुआ मसाला इन्हें अमरंथ वेजिटेबल भी कहा जाता है टिफिन में ले जाने के लिए ये एकदम पर्फेक्ट है, जटपड बनती है और टेस्टी भी होती है मसालों का कच्चा पंदूर होने के पाद हम इसमें मिलाएंगे हल्दी, नमक और उबले हुए टंठल याद रखे कि उबलते समय भी हमने डंठल में नमक डाला है अब बस अच्छे से मिक्स करके एक मिनिट और फ्राइ करते हुए तैयार है हमारी टेस्टी लाल माट के डंठल की सबजी ये रेसिपे आपको कैसी लगी कमेंट करके मुझे बताए चैनल को लाइक, शेर, सबस्क्राइब जरूर करें बेल आइकान को प्रेस करके आपको सिलेक्ट करना है आल ताकि मेरी सारी वीडियो की डिटेल्स आप तक जल से जल पहुँच जाए